नमस्कार, इस वीडियो के माध्यम से हम बैंक ऑफ बड़ौदा का fixed deposit का फॉर्म भरना सीखेंगे। किस तरीके से आप fd का फॉर्म भर के ब्रांच में जाकर fd बना सकते हैं वो आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। ये दो पेज का फॉर्म है, बहुत ही सिंपल है। अब हम इसे भरना सीखते हैं। सबसे पहले ब्रांच का नाम आप लिख देंगे और अपना ऑपरेटिव अकाउंट नंबर आपका यहाँ पर लिखा जाएगा, सेविंग्स अकाउंट का या करंट अकाउंट का, जिससे भी आप fd बनाना चाहते हैं। टर्म डिपॉजिट नंबर आपको खाली छोड़ देना है। ये जब आपकी fd बन जाएगी तो स्टाफ के द्वारा यहाँ पर मेंशन किया जाएगा। अभी तो हम फॉर्म ही भर रहे हैं तो यहाँ पर कोई भी नंबर आपको नहीं लिखना है। स्कीम कोड आप स्टाफ के लिए छोड़ सकते हैं खाली। यहाँ पर नाम आएगा, कॉलेबल या नॉन कॉलेबल का ऑप्शन आपको फर्स्ट में सेलेक्ट करना है, टाइम पीरियड और अमाउंट सेलेक्ट करना है सेकेंड में, और थर्ड में यदि आपको मल्टीपल fd ओपन करनी है तो वो ऑप्शन यहाँ पर आपको फिल करना है। इसे डिटेल में समझते हैं। तो ये एक सैंपल फॉर्म आपके सामने है। ब्रांच का नाम हमने डाल दिया है, जो भी आपकी ब्रांच नेम है। फॉर एग्जांपल यदि जयपुर में है तो यहाँ जयपुर लिख देंगे। अल्फा आप पासबुक में से देख के डाल सकते हैं, अदरवाइज खाली छोड़ सकते हैं, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। ऑपरेटिव अकाउंट नंबर आप बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान से अपनी पासबुक में देखकर इसे फिल करें, जो भी आपका ऑपरेटिव अकाउंट नंबर है। fd का नंबर जब आपकी fd खुल जाएगी तब यहाँ पे मेंशन किया जाएगा, अभी आप इसे खाली छोड़ देंगे। स्कीम कोड आप खाली छोड़ सकते हैं, स्टाफ के द्वारा ये भर दिया जाएगा, जो भी आपका स्कीम होगा वो। ध्यान देंगे, यदि आप सिंगल नाम पे fd बनाना चाहते हैं तो आप सिर्फ फर्स्ट कॉलम में अपना नाम लिखें, और यदि जॉइंट नाम में आप fd बनाना चाहते हैं तो आप जॉइंट होल्डर का नाम यहाँ पर लिखें सेकेंड होल्डर में। यदि सिंगल नाम पे बनाएंगे तो सिर्फ फर्स्ट कॉलम में डिटेल भरेंगे, जॉइंट नाम पे दोनों में डिटेल भरी जाएगी। कस्टमर आईडी आप अपनी पासबुक में से देख के लिख सकते हैं, डेट ऑफ बर्थ और पैन कार्ड का नंबर यहाँ पर मेंशन कर दें। कॉलेबल, इसके बाद जो फॉर्म पे है वो आपको फर्स्ट नंबर पर कॉलेबल या नॉन कॉलेबल का ऑप्शन फिल करना है। कॉलेबल fd को आप समय से पूर्व जरूरत पड़ने पर तोड़ सकते हैं। फॉर एग्जांपल यदि आपने एक साल की fd बनाई लेकिन आपको दो महीने बाद पैसे की जरूरत पड़ी, तो यदि आपने कॉलेबल ऑप्शन सेलेक्ट किया है तो आप उसे तोड़ सकते हैं। नॉन कॉलेबल में आप समय से पूर्व fd को नहीं तोड़ सकते। टाइम पीरियड आप मेंशन कर देंगे, फॉर एग्जांपल थर्टीन मंथ्स, एक साल, थ्री नाइन्टी नाइन डेज, जो भी बेस्ट स्कीम है आप अपने हिसाब से भर सकते हैं। अमाउंट फिल कर देंगे यहाँ पर, और वर्ड्स में, शब्दों में यहाँ पर आप उसे मेंशन कर देंगे। ये आप देख सकते हैं। इसके बाद जो थर्ड पॉइंट है ये आपको समझने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यदि आप एक लाख टोटल अमाउंट की fd बनाना चाहते हैं परंतु दस दस हज़ार की दस fd डिनोमिनेशन में रहना चाहिए। टोटल अमाउंट यदि आप एक लाख बनाना चाहते हैं दस दस हज़ार की दस fd, तो आप यहाँ पर लिख देंगे नंबर ऑफ एफडीज, दस fd ओपन की जाएं, दस दस हज़ार ईच, टोटल अमाउंट हो गया एक लाख। यदि आपको एक ही fd खोलनी है एक लाख रुपए की तो आप यहाँ पर कुछ भी नहीं लिखेंगे, इसे डैश कर सकते हैं। आपको सिर्फ एक ही fd खोलनी है तो आप यहाँ पर कुछ भी सेलेक्ट नहीं करेंगे, इसे डैश करके खाली छोड़ सकते हैं।
मल्टीपल अगर आपको ओपन करना है तो ही आप इसका यूज़ करें। फॉर एग्जांपल यदि हमें मल्टीपल करनी है तो हम यहाँ लिख देंगे नंबर ऑफ FD 10 और दस हज़ार की ईच। आगे बढ़ते हैं, फोर्थ पॉइंट देखते हैं। यदि आपको मंथली इंटरेस्ट चाहिए या क्वार्टरली इंटरेस्ट चाहिए तो आप यहाँ पर टिक कर दीजिए। फॉर एग्जांपल यदि आपको मंथली चाहिए तो मंथली पर टिक कर दीजिए और स्टाफ को बता दीजिए ताकि वो स्कीम कोड में अकॉर्डिंगली मंथली या क्वार्टरली इंटरेस्ट को टिक कर दे। तो यदि आपको मंथली चाहिए इंटरेस्ट तो आप यहाँ पर मंथली टिक कर देंगे और जो अकाउंट नंबर है, जो सेम जिससे आप fd बना रहे हैं, वो अकाउंट नंबर आप यहाँ पर मेंशन कर देंगे। इसी fd में, इसी नंबर पे, अकाउंट नंबर पे मंथली इंटरेस्ट या क्वार्टरली इंटरेस्ट आपके अकाउंट में आ जाएगा। यदि आपको क्वार्टरली चाहिए तो क्वार्टरली में टिक कर देंगे और अकाउंट नंबर लिख देंगे। सेम अकाउंट नंबर लिखें जिस अकाउंट से fd बन रही है तो उसी अकाउंट में मंथली या क्वार्टरली इंटरेस्ट आपका आ जाएगा। फिलहाल हमें मंथली या क्वार्टरली नहीं चाहिए, हमें क्यूमुलेटिव चाहिए, तो हम ये खाली छोड़ देंगे। और हमें fd ऑटो रिन्यू चाहिए तो फिफ्थ ऑप्शन में हम सेकंड वाला टिक कर देंगे, जिससे कि मैच्योर होने पर fd ऑटोमेटिकली रिन्यू हो जाएगी। एट्थ पॉइंट पे आते हैं, मोड ऑफ ऑपरेशन सेलेक्ट कर लेंगे, सेल्फ या इधर और सर्वाइवर। यदि सिंगल नाम पे है तो हम सेल्फ सेलेक्ट करेंगे, यदि जॉइंट नाम पे बना रहे हैं तो इधर और सर्वाइवर या फॉर्मर और सर्वाइवर या जॉइंटली आप कुछ भी सेलेक्ट कर सकते हैं एज पर आपकी रिक्वायरमेंट। आगे बढ़ते हैं, फर्स्ट पेज हमारा फिल हो गया है, आप देख सकते हैं। नीचे आपको सिर्फ साइन करने हैं। यदि आप अपने नाम पे बना रहे हैं तो आप सिर्फ यहाँ पर फर्स्ट एप्लीकेंट सिग्नेचर के पास यहाँ पर आप साइन कर देंगे। यदि fd जॉइंट नेम में है तो फर्स्ट होल्डर यहाँ साइन करेंगे और जॉइंट होल्डर यहाँ पे साइन कर देंगे। ये हमारा फर्स्ट पेज फिल हो गया है, आप इसे एक बार और देख सकते हैं, बहुत ही ईजी है। अब हम सेकंड पेज पे जाते हैं, वहाँ पर हमें नॉमिनी के डिटेल फिल करने होंगे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये है fd का सेकंड पेज। यदि fd जॉइंट नाम पर है तो in case of joint holder, यदि जॉइंट नाम पर है तो आपको ये डिक्लेरेशन फिल करना है। यहाँ पर मेन होल्डर साइन कर देंगे, यहाँ पे जॉइंट होल्डर। यदि सिर्फ सिंगल नाम पे fd बन रही है तो ये डिक्लेरेशन साइन करने की जरूरत नहीं है। नीचे चलते हैं और आखिरी हिस्सा जो हमारे फॉर्म का रह गया है वो है नॉमिनी का डिटेल। नॉमिनी हम यहाँ पर भर देंगे। फॉर एग्जांपल इस केस में नॉमिनी का नाम हमने लिख दिया है Veena Devi, appli-, address same as applicant, relationship wife, age डाल देंगे और जो एप्लीकेंट है वो यहाँ पर अपने साइन कर देंगे। यदि जॉइंट एप्लीकेंट है तो सेकंड होल्डर यहाँ पर साइन कर देगा। जैसा कि मैंने पहले बताया, यदि सिंगल नाम आप सिर्फ अपने नाम पे fd बना रहे हैं तो यहाँ पर सिर्फ सिंगल होल्डर साइन कर देंगे। तो बस आपका fd का फॉर्म भर के तैयार हो गया है। ये आप एक बार और देख लेंगे। नीचे के हिस्से में आपको कुछ भी नहीं करना है, ये ऑफिस यूज़ के लिए है, बहुत ही आसान था। आप इसे एक बार और देख सकते हैं। ये फर्स्ट पेज कुछ इस तरीके से आपको भरना है।
बिल्कुल नीटली भरिए, नीचे साइन कर देंगे और सेकंड पेज में सिर्फ नॉमिनी के डिटेल्स आते हैं तो वो आप यहाँ पर ऐसे भर देंगे। fd के फॉर्म के साथ एक चेक दे दें your self for fixed deposit के नाम से, या कुछ और लिखना है तो आप अपने स्टाफ से पूछ सकते हैं। तो ये था fixed deposit को फॉर्म भरने का तरीका बैंक ऑफ बड़ौदा में। आई होप आपको वीडियो हेल्पफुल लगी होगी और पसंद आई होगी। धन्यवाद। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you once again.